त्युहारी सीजन में मसालु की मांग बढ़ने की उमीद से धनिया और जीरे में तेजी देखने को मिल रही है हाला कि पिछले तीन दिनों में हल्दी में करीब 12 फिस्दी की बड़ी गिरावट रही धनिये में 3 फिस्दी की मजबूती के साथ कारुबार दर्च किया गया मजबूत मांग और तंग सप्लाई से धनिय की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है त्युहारी सीजन में मसालु की डिमान मजबूत रही है वही इस साथ धनिय की बवाई गटने की आशंका है और अच्छी बारिश से दूसरी फसरों में किसानों का रुजहान भी अभी बना हुआ है इसके साथ ही हल्दी में कई दिनों से लगातार विक्वाली जारी है तीन दिन में NCBX पर करीब हल्दी के भाव 12 फिस्दी तक गिरे है हाजिर बाजार में कमजोर डिमांड से वायद में बिक्वाली देखनी को मिल रही है त्योहारों पर दीरे-दीरे मांग लोटने की उमीद है भाव नीचे आने से निर्यात मांग फिर से लोटी है हुई लगातार बारिश से उपच पर असर पढ़ सकता है त्योहारों पर मसालों की घरेलों डिमांड बढ़ने की उमीद जताई जा रही है वेपारियों और किसानों के पास जीरे का परियाप स्टॉक के कारण उच स्तर पर कीमतों पर दबाव रह सकता है सितंबर से नवंबर के दोरान पश्चीमी छेतर में समाने बारिश के पुरवानुमान से गुजरात और राजिस्तान में जीरे की बवाई में बढ़ोतरी हो सकती है अच्छी बारिश से इस साल जीरे की बुवाई बढ़ने की उमीद है और अच्छी बुवाई से केरी फोवर्ट स्टॉप भी बढ़ सकता है महीं 2021 जनवरी जून में देश ने पिछले साल की समान अबधी के एक दशम्रक तीन लाग टन की तुलना में डेड़ लाग टन से अधिक जीरा निर्यात किया है महीं जैसे जैसे त्योहार पास आते रहेंगे मसालों की कीमतों में और उच्छाल देखने को मिलता रहेगा